जैसे ही सरकारी नौकरी लगी तो सोसाइटी में इज्जत और बढ़ गई, भाई और क्या चाहिए। लेकिन मैं फिर सेटिस्फाइड नहीं था। क्या सुमित बस इतना ही कर सकता है तू? जैसे ही जॉब छोड़ने की बात करी, सोसाइटी तरफ से वही प्रेशर, अरे क्या कर रहा है, तुझे क्या चाहिए, इतना तो सेट है तू Career में, इससे अच्छा क्या Career लेगा तू, जो तूने 20 साल पढ़ाई करी सब बर्बाद, और बस एक साल की पढ़ाई करके तू चाह रहा है कि मैं पूरी जिंदगी इसी को एज Career बनाऊं। ये गलती हम अक्सर अपने Career में करते हैं। पिछले 9-10 मिनट से मैं आपको सिखाना ये चाह रहा हूं कि Career एंड अपॉर्चुनिटी। जब भी बच्चा क्लास ट्वेल्थ से निकलता है ना, तो उसके अंदर इतनी हिम्मत नहीं होती कि खुद के लिए कोई स्टैंड ले सके, खुद के लिए कोई Career चूज कर सके। और हमारी सोसाइटी भी कुछ ऐसी है कि जिसमें बच्चा ना खुद अपने लिए Career चूज नहीं कर रहा होता है। जनरली होता क्या है कि उसके पेरेंट्स, आसपास के लोग या फिर सो कॉल्ड सोसाइटी उसको किसी पर्टिकुलर Career में धकेल रही होती है। और वो क्या होता है, कहाँ वो जा रहा होता है, मोस्टली हर फैमिली में कोई ना कोई सक्सेसफुल बंदा होता ही है। जिस फील्ड में भाई वो सक्सेसफुल हुआ है ना, वही Career पाथ बच्चों को भी फॉलो करने को बोल दिया जाता है और बोल दिया जाता है भाई अगर तू ऐसा करेगा ना तो ही तू सक्सेसफुल होगा। बट द पॉइंट इज, हर बच्चा सेम नहीं है, हर कोई सेम काम नहीं कर सकता, हर चीज़ में हर कोई कंफर्टेबल नहीं हो सकता। मैं भी उसी भीड़ का हिस्सा था जिसको ऐसे ही सो कॉल्ड सक्सेसफुल पाथ पे, Career पे धकेल दिया गया था। मैंने उस पाथ को फॉलो किया, उसमें अच्छा भी किया। और जो एक होती है ना सोसाइटी के स्टैंडर्ड्स कि भाई अगर तुम ये Career ऑप्ट कर लोगे तो यू विल बी सक्सेसफुल, मैंने वो सब कुछ किया और आज सब कुछ छोड़ छाड़ के मैं कुछ अलग ही कर रहा हूँ और अपने आप को सक्सेसफुल मानता हूँ। लेकिन ये सब करने में ना यार मुझे बहुत टाइम लग गया, बहुत गलतियां की मैंने, गिरा, उठा, सीखा और आज फाइनली किसी स्टेज पे पहुंच पाया। मैं चाहता हूं कि ये गलतियां आप ना करें, आपको मैं सही पाथ दिखा दूं ताकि आप आज इस पॉइंट पे सही Career चूज कर सकें। अगर मैं अपनी कहानी की शुरुआत करूं तो वही यार जो आज के टाइम पे मुझे लगता है 95% इंडियंस की है। एक बिलो मिडिल क्लास फैमिली, पापा मेरे इंडियन आर्मी में ड्राइवर की पोस्ट पे थे। छोटी आंखें बड़े सपने कि भाई खुद तो नहीं कुछ कर पाए ज़्यादा, लेकिन बच्चे के लिए कुछ करना है, बच्चों को सही जगह पे पहुंचाना है। लेकिन क्या था ना, उनके पास इतनी गाइडेंस अवेलेबल नहीं थी बिकॉज उन्होंने नहीं की थी कभी उतनी पढ़ाई। तो जब मैं टेंथ क्लास से निकला तो उन्होंने सोचा कि यार बच्चे को ना सही Career गाइडेंस देनी है। अब ऐसे में हर पेरेंट वही करता है कि जो फैमिली में सबसे सक्सेसफुल बंदा है ना, उसके पास अप्रोच करने की कोशिश करता है कि भाई बच्चे को क्या कराए। तो मेरी फैमिली में भी थोड़ा सा दूर किसी बंदे ने आईआईटी क्रैक किया था और आज बहुत ही सो कॉल्ड सक्सेसफुल था। तो मुझे बताया गया कि भाई देखो अगर आईआईटी कर लोगे ना तो आप भी सक्सेसफुल हो जाओगे। मेरे दिमाग में वो बात फीड भी हो गई। इलेवन ट्वेल्थ में कोचिंग में जाने लगा आईआईटी में, और आईआईटी तो मानो जैसे जिंदगी हो गई, आईआईटी नहीं तो कुछ भी नहीं, आईआईटी आईआईटी मैं अपना 100% दे रहा था, लेकिन किस्मत ने शायद साथ नहीं दिया, मेरा आईआईटी क्रैक नहीं हुआ। मुझे लगा यार ये तो एकदम फेलियर हो गया, तू जो पापा की उम्मीदें थी मैं खुद को कैसे जस्टिफाई करता, मेरी नज़र में एकदम फेलियर था।
मैं किस्मत अच्छी थी कि एडमिशन मेरा एनएसआईटी दिल्ली में हो गया, जो अपने आप में एक बहुत ही अच्छा कॉलेज था, लेकिन मैंने कभी उसकी रिस्पेक्ट नहीं की स्टार्टिंग में, बिकॉज आईआईटी तो नहीं था ना। फिर धीरे धीरे जब एक्सप्लोर किया तो समझ में आया कि यार ये भी बड़ी सही चीज़ है। ये गलती हम अक्सर अपने Career में करते हैं कि जो हमने खो दिया है ना उसके लिए हमेशा रोते रहेंगे, लेकिन जो पा लिया है उसको अप्रिशिएट नहीं करते हैं। और यही शायद सबसे बड़ी गलती है, वो अपॉर्चुनिटी भी निकल जाती है इसके साथ। Career में ये चीज़ हमेशा याद रखो कि जो आपने अचीव किया है, स्टार्ट अप्रिशिएटिंग दैट। मैं एनएसआईटी में था, एनएसआईटी में धीरे धीरे एक्सप्लोर करा, समझ में आया भाई यहाँ भी करोड़ों के पैकेज लगते हैं। फिर पता लगा भाई करोड़ों के पैकेज ना ये हमारे नहीं लगते, ये कंप्यूटर साइंस वालों के लगते हैं। जो मेरी भीड़ थी ना, जिस भीड़ ने मुझे इंजीनियरिंग में धकेला था, उस भीड़ ने बाई चांस मुझे कंप्यूटर साइंस में नहीं धकेला था, मुझे मैकेनिकल इंजीनियरिंग में धकेला था। वहाँ का स्टैंडर्ड पैकेज पाँच छः लाख रुपए था। मुझे कहा चलो कोई नहीं, जहाँ है ना वहाँ कुछ अच्छा करने की कोशिश करते हैं। मैंने मेहनत की। एक पेपर होता है गेट का, मैंने थर्ड ईयर में पेपर अटेम्प्ट किया, ऑल इंडिया रैंक 96 आई, बहुत अप्रिसिएशन मिला, भाई साहब अंडर 100 में आ गया बंदा, बहुत ही अच्छा चल रहा था। फिर बारी आई प्लेसमेंट की, एनएसआईटी प्लेसमेंट के लिए जाना जाता था, जहां पे मैकेनिकल इंजीनियर को 5-6 लाख मिलते थे, मैं अपनी ब्रांच से हाईएस्ट पैकेज प्लेस हुआ 15 लाख रुपए का, जो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात थी। मुझे लगा चलो यार जहां है ना वहां तो कम से कम अच्छा किया, मैंने अपना 100% दिया था, चाहे मैं भेड़ चाल का ही हिस्सा था, लेकिन अपने Career में मैंने इस पॉइंट पे भी अपना 100% दिया और मैंने वो जॉब ज्वाइन की। जब मैंने जॉब ज्वाइन की तो स्टार्टिंग स्टार्टिंग में तो बहुत अच्छा था भाई, एक 20 साल के लड़के को इतना पैसा दे दिया और क्या चाहिए उसको, सोसाइटी में थोड़ी सी इज्जत मिलने लग गई, भाई यार 20 साल में लड़का सेट हो गया है, बहुत ही बढ़िया चल रहा है, मैं भी मस्त इंजॉय कर रहा था। But with time I realise कि यार क्या यही है, यही है सुमित, यही कर सकता है तू, इतनी तेरे अंदर कैपेबिलिटी थी। वही सुबह उठना, एक फिक्स का स्केड्यूल, धीरे धीरे मशीन बनता जा रहा था और किसी की टर्म्स में जी रहा था। तो क्या बस यही करना था मुझे? धीरे धीरे मुझे लगा कि नहीं यार, मतलब इतने में तो सेटिस्फाई नहीं हो सकता, ये मेरा Career नहीं हो सकता पूरी लाइफ। देन आई डिसाइड कि कुछ ना अलग करना है यार। तो मैंने सोचा यार सबसे पहले तो जॉब छोड़ते हैं। जैसे ही जॉब छोड़ने की बात करी, सोसाइटी तरफ से वही प्रेशर है, क्या कर रहा है, तुझे क्या चाहिए, इतना तो सेट है तू Career में, इससे अच्छा क्या Career लेगा तू। फिर मैंने सोचा नहीं यार देखो कर, ये तो नहीं करना है, अंदर से ना पापा आवाज़ नहीं आ रही है। थोड़ा समझाया पापा को कि यार चलो ठीक है कर ले जो करना है। उस टाइम पे मेरे पास दो ऑप्शन थे, एक था यार मैं सरकारी नौकरी की तैयारी करूं, एक अपना बिजनेस में कुछ करें। भाई अब सरकारी नौकरी की इज्जत कुछ अलग ही होती है, पापा भी वही सोचते थे कि भाई वो ड्राइवर थे, पहले आगे किसी की गाड़ी चलाते थे, उनको भी लगता था कि यार मेरा बेटा ऐसा हो कि वो सीट्स एक्सचेंज करे, वो पीछे बैठे। तो उनका सपना भी था कि बच्चा कुछ ऑफिसर बने। तो मैंने सोचा चलो यार यूपीएससी की तैयारी करते हैं। अब यूपीएससी की तैयारी में घुसा, मैंने अपना बेस्ट दिया, एक कम टाइम था, मैंने बेस्ट दिया, लेकिन चीज़ें नहीं हो पाई कन्वर्ट। अब थोड़ा सा क्वेश्चन मार्क लग गया, एक खुद का डिसीजन मेरा कि भाई मुझे Career चेंज करना है, और वो वो फेल होता दिख रहा था। मुझे लगा चलो यार यूपीएससी को थोड़ा सा ब्रेक देते हैं, थोड़ा सा ना एसएससी फोकस करते हैं, बिकॉज एसएससी मुझे लग रहा था जल्दी मैं अचीव कर सकता हूं और एक स्टेबल लाइफ हो जाएगी, उसके बाद देखेंगे क्या करना है। एसएससी मैंने बहुत मेहनत करी, एक लिमिटेड टाइम था, परफेक्ट स्ट्रेटेजी के साथ मैंने काम करा, मैं पहले ही अटेम्प्ट में ग्रेड बी ऑफिसर की जॉब लेने में कामयाब हो गया।
जैसे ही सरकारी नौकरी लगी तो सोसाइटी में इज्जत और बढ़ गई, भाई और क्या चाहिए, अब तो शादी वादी की बातें आने लग गई कि अब तो बंदा सेट हो गया है, क्या ही चाहिए, पूरी लाइफ सेट है, सब कुछ तो मिल गया है, इससे ज़्यादा और क्या चाहिए। लेकिन मैं फिर सेटिस्फाइड नहीं था। क्या सुमित बस इतना ही कर सकता है तू, क्या यही तेरा Career है? जो मैं ना, हुआ क्या था इस बीच में थोड़ा थोड़ा मैं पढ़ाने लग गया था। अब पढ़ाने में क्या हो रहा था, मुझे ऐसा लग रहा था थोड़ा सा ना सोसाइटी में भी कुछ दे पा रहा हूँ मैं, जो मेरे अंदर नॉलेज है उसको मैं कुछ इंपार्ट कर पा रहा हूँ। मैं ना बचपन से ना ज्ञानी बाबा टाइप में रहा हूँ, थोड़ा सा मैच्योर्ड बंदा, सबको सब कुछ समझाता था। पढ़ाने जब लगा ना मैं, तो मुझे वो एक प्लेटफॉर्म मिल गया, मेरे ज्ञान को सुनने वाले लोग मिल गए। मुझे लगा यार ये चीज़ करनी है। तो मैं कह रहा था पापा मुझे ना इसमें मज़े नहीं आ रहे हैं, मैं ना पढ़ाता हूँ मैं। अब भाई मेरी 20 साल की पढ़ाई पूरी की पूरी साइंस बैकग्राउंड से थी, और जो मैंने पढ़ाना शुरू करा था वो मैं जनरल स्टडीज़ पढ़ा, पढ़ा रहा था, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, ये सब्जेक्ट में पढ़ा रहा था। अब ये क्वेश्चन था, क्या इस पॉइंट पे Career चेंज करना चाहिए? भाई तूने इतना कुछ अचीव कर लिया है, अब तू एकदम अलग Career चाह रहा है। जो तूने 20 साल पढ़ाई करी सब बर्बाद, और बस एक साल की पढ़ाई करके तू चाह रहा है कि मैं पूरी जिंदगी इसी को एज Career बनाऊं। थोड़े से क्वेश्चन उठे। मैंने सोचा है सरकारी नौकरी तो मुझे छोड़नी है और करनी तो अपने मन की है। भाई लोगों की नज़र में मैं Career में सक्सेसफुल हो चुका था, बट खुद की नज़र में नहीं था। मुझे कुछ करना था, यही चीज़ मुझे अच्छी लग रही थी, टीचिंग अच्छी लग रही थी कि मेरा ज्ञान सुनने वाले लोग मिल गए हैं। मैंने कहा पापा नौकरी तो छोड़नी है मुझे। जब नौकरी छोड़ने की बात हुई सबने मना किया, बट अल्टीमेटली किसी तरह से मैंने नौकरी छोड़ दी। और ये हुआ कि यार अपने आप को प्रूव करना है। अगेन वही पॉइंट आ गया कि अपने आप को प्रूव करना है। और जब खुद के डिसीजन होते हैं ना Career में, जब खुद का डिसीजन है तो भाई आप अपना 100% दोगे ही दोगे, बिकॉज आपको किसी और को प्रूव नहीं करना है। कोई डिसीजन आप पे थोपा नहीं गया है। सोसाइटी अब आपको जज कर रही है कि जो आपने डिसीजन लिया था वो सही था या नहीं था। मुझे भी वही था, मुझे बेस्ट करना था। मुझे याद है जब मैंने पढ़ाना शुरू करा तो पहली सैलरी मेरी तेरह हज़ार रुपये आती थी, और आज के टाइम पे सिचुएशन ऐसी है जो मेरे साथ के आईआईटी ग्रेजुएट्स मेरे दोस्त हैं, शायद उनसे भी कहीं ज़्यादा मैं कमा रहा हूँ। अगर आप मेरी लाइफ को एनालाइज करोगे तो आप देखोगे कि जो भी मैंने अपने Career में किया, हर बार किसी का किसी से कोई लिंक नहीं था। चाहे कॉर्पोरेट जॉब लो, सरकारी जॉब से कोई लिंक नहीं था, सरकारी जॉब का आज जो मैं कर रहा हूं उससे कोई लिंक नहीं है। लेकिन आपने एक बात नोटिस की होगी, मैंने हर बार अपना 100% दिया। भाई चाहे मैं भेड़ चाल का हिस्सा था, जब बात करें इंजीनियरिंग की या फिर सरकारी नौकरी की, मैं भेड़ चाल ही था, लेकिन उस भेड़ चाल में भी खुद को अलग मैं अपना 100% दे के कर रहा था। Career में ये बात मैं आपको बार-बार बता रहा हूं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जहां हो, जैसा हो, जो आपके पास है उसको अप्रिशिएट करते हुए अपना 100% दो। आज के टाइम पे सक्सेस की डेफिनेशन हो सकता है सबके लिए अलग-अलग हो। मैं अपने आप को सक्सेसफुल मान सकता हूं, हो सकता है सोसाइटी ना मानती हो। सोसाइटी उस चीज को सक्सेसफुल मानती थी जो मैं छोड़ के आया, लेकिन मैं किस चीज में सक्सेसफुल अपने आप को मानता हूं, जो मैं आज कर रहा हूं। तो इस सक्सेस को डिफाइन आप खुद करोगे। भाई अब इसमें भी होता क्या है ना, मोस्टली बंदा स्टैंड नहीं ले पाता है, वही चीजें करता रह जाता है जो उस पर थोपी गई है।
और सोसाइटी उसको सक्सेसफुल मानने लग जाती है, तो एक इल्यूजन से बन जाता है कि वो सक्सेसफुल है। यही चीज़ें मेरे साथ हो सकती थी अगर मैं सही टाइम पे अपने डिसीजंस ना लेता तो। अब बात ये आती है, बंदा सोचता है कि वो पॉइंट कब आएगा मेरे लाइफ में कि जब मैं ये बोल सकूं यार ये चीज़ मुझे करनी है, इसमें मैं कंफर्टेबल हूं करने में। अब बहुत बच्चा सोचता है कि क्या ट्वेल्थ के बाद वो पॉइंट आना चाहिए, क्या ग्रेजुएशन में आना चाहिए, या उसके बाद कभी आना चाहिए। मैं अपनी बात करूं तो मैं पूरी अपनी एजुकेशन निकाल दूं तो मुझे ऐसा लगता है कि 18 साल मुझे लग गए वो अपना इंटरेस्ट ढूंढने में कि दिस इज समथिंग मैं करना चाहता हूं, हमेशा कर सकता हूं। This is time taking process. सबके लिए अलग अलग टाइम भी हो सकता है। किसी के लिए हो सकता है भाई उसको टेंथ में पता लग जाए कि उसको म्यूजिशियन बनना है, गिटारिस्ट बनना है या इंजीनियर बनना है। किसी को हो सकता है मेरी तरह इतना टाइम लगे, पहले पूरी डिग्री कर ले, उसके बाद जॉब कर ले, दो जॉब चेंज कर ले, फिर उसको पता लगे उसको क्या करना है। लेकिन बात वो नहीं है, बात ये है कि जब भी वो थॉट आए, कभी भी आप सोचो कि यार मुझे लग रहा है कि ना ये कर लेना चाहिए मुझे, इसमें मैं कुछ अच्छा कर सकता हूँ, जस्ट डू इट मैन. कि मैक्सिमम क्या होगा यार, मैक्सिमम होगा पहली बार ट्राई करोगे वो सक्सेसफुल नहीं होगे, आप हार जाओगे, दो बार होगा, तीन बार होगा, दस बार होगा। लेकिन एक बात इसमें सोचने वाली है कि दस के दस बार आप कर क्या रहे हो, अपने डिसीजंस पे खुद स्टैंड कर रहे हो और हर वक्त ऑटोमेटिकली अपने आप को प्रूव करने के लिए आप हंड्रेड परसेंट दे रहे हो। उन्हीं में से कि कोई एक चीज क्लिक कर जाएगी और आप सक्सेसफुल भी हो जाओगे। और ये सक्सेसफुल अपनी डेफिनेशन में आप खुद डिफाइन कर सकते हो कि हाँ भाई ये Career मैंने खुद चूज किया, मेरा खुद का बनाया हुआ है, सोसाइटी से अलग भी हो सकता है, सेम भी हो सकता है, लेकिन खुद का है, ये Career मेरा खुद का है। और ये करने वाला मैं कोई अकेला नहीं हूं, कुछ अद्भुत मैं इंसान पैदा नहीं हो गया हूं। आप किसी का भी एग्जांपल ले लो यार, एक बंदे ने बाल काटने स्टार्ट करे, उसमें अपना उसने हंड्रेड परसेंट दिया और आज के टाइम पे कहाँ हो, आपने नाम सुना होगा जावेद हबीब का, उसने जो चुना उसमें हंड्रेड परसेंट दिया। सचिन को चूज कर लो, अगर उसको कोई बोल देता, वो भी भेड़ चाल में चलता तो शायद कोई डॉक्टर इंजीनियर कुछ और कर रहा होता, लेकिन उसको पता था उसका इंटरेस्ट कहाँ था। जब भी आया दिमाग में, चाहे वो बारह साल की उम्र में आया। अब धोनी की बात कर लो, उनको ये चीज डिसाइड करने में तीस साल का समय लग गया, लेकिन जब किया, जैसा किया, एकदम हंड्रेड परसेंट दिया और आज वो सक्सेसफुल है। पिछले नौ दस मिनट से मैं आपको सिखाना ये चाह रहा हूं कि Career एंड अपॉर्चुनिटी दो साथ साथ चलने वाली पैरेलल लाइंस है, बस आपको इसको इंटरलिंक करना आना चाहिए। जिस दिन आपने इनको इंटरलिंक कर लिया उस दिन आप कामयाब हो जाओगे। लेकिन शर्त एक है कि देना अपना हंड्रेड परसेंट ही है, पूरे दिल से देना है, और जरूर एक दिन वो आएगा जब आप खुद बोल पाओगे हाँ यार मैं अपने Career में सक्सेसफुल हूँ। Thank you.
अभी आपने कहानी सुनी अपने ही जैसे एक इंसान की, जिन्होंने सारी परिस्थितियों को पीछे छोड़कर अपने Career में आगे बढ़ने का डिसीजन लिया। देखिए, सच तो यह है कि आज की दुनिया में Career में आगे बढ़ने के लिए बहुत सारे टूल्स अवेलेबल हैं, चाहिए तो सिर्फ जज्बा कुछ कर दिखाने का।
आज ऐसे ही एक टूल के बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा जिसका नाम है apna App, भारत का सबसे बेहतरीन career and job search app. पचासी लाख से ज्यादा लोगों ने इस ऐप को फ्री में यूज करके अपने Career को बनाया है, तो आप भी इसका फायदा क्यों ना उठाएं। apna App पर आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं लाखों जॉब्स के लिए, बिना कोई फीस या बिना कोई पेमेंट करे। डायरेक्टली कंपनी से बात करी और अपने इंटरव्यू को शेड्यूल कर लिया। इस ऐप पर आप ग्रुप्स और कनेक्शंस के जरिए अपने Network को भी बढ़ा सकते हैं, अपने काम के बारे में अपडेट्स शेयर कर सकते हैं और अपने ही फील्ड में काम करने वाले लाखों प्रोफेशनल्स की मदद भी मांग सकते हैं। और तो और अपने वर्क एंड Career रिलेटेड सारे सवालों और डाउट्स का जवाब आपको apna App पर मिल जाएगा, वो भी आपके ही फील्ड में काम करने वाले सीनियर प्रोफेशनल्स से। तो अब देर किस बात की, नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आज ही Download करें apna App और अपने Career में सक्सेस के लिए तैयार हो जाए। एक चीज जरूर याद रखना, अभी ये ऐप भारत के चौदह शहरों में उपलब्ध है। अहमदाबाद, बेंगलुरु, चंडीगढ़, दिल्ली एनसीआर, हैदराबाद, जयपुर, कानपुर, कोलकाता, लुधियाना, लखनऊ, मुंबई, पुणे, रांची और सूरत। जल्दी बाकी के शहरों में भी ये ऐप आपको मिल जाएगा।